सब्सक्राइब कीजिए हमारे hindustan ki aawaz यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।
मेरी प्यारी बहनों, आप बहुत समय से धूप में इंतजार कर रही हैं। सबसे पहले तो मैं आपका स्वागत करती हूँ इस सभा में और आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि इतनी धूप में इतने समय से मेरा इंतजार कर रही हैं। मेरे प्यारे भाइयों, आप सबका भी इस स्वागत, इस सभा में बहुत बहुत स्वागत। मैं कह रही थी कि चुनाव के समय आमतौर से सब राजनीतिक पार्टियां के जो नेता हैं वो आपके सामने आकर प्रचार करती हैं और प्रचार में आमतौर से उनको ये बातें करनी चाहिए जिनसे आपका मतलब होता है। मतलब आपकी क्या समस्याएं हैं, किस तरह से उन समस्याओं को दूर करना चाहते हैं, आगे भविष्य में पांच सालों के लिए क्या करेंगे और पिछले पांच सालों के लिए उन्होंने आपके लिए क्या किया। लेकिन 2014 से लेकर 2019 से एक अजीब सा सिलसिला जारी हुआ है हमारे देश में, और वो ये है कि पूरे पांच सालों से सिर्फ प्रचार ही प्रचार चल रहा है और काम नहीं चल रहा। तो, तो जब भी, जब भी आप टीवी चलाएंगे या अखबार देखेंगे तो आपको बड़े-बड़े प्रचार आपके के सामने किए जाएंगे कि आपको ऐसे लगेगा कि जाने इस देश में इतना विकास हो गया है पांच सालों में कि साठ सत्तर सालों से इतना काम नहीं हुआ। लेकिन जितना प्रचार आप देखते हैं, इश्तिहार आप देखते हैं, बड़े-बड़े उस पे प्रधानमंत्री जी की तस्वीरें होती हैं, बड़े-बड़े ऐलान होते हैं। एक इश्तिहार मैंने देखा कि बिजली की बिल पर माली, मारी तलवार, एक बार फिर मोदी सरकार। उसी दिन, उसी दिन मैं उत्तर प्रदेश का दौरा कर रही थी और मुझे कई महिलाओं ने ये अपनी बिजली की बिल दिखाए और उन्होंने कहा, दीदी देखिए, हमारे घर में बिजली तो दो तीन घंटे आती है, हमारी पचास हजार की पैंतीस हजार की बिलें आ रही हैं। तो एक तरफ एक झूठा प्रचार कि बिजली के बिल कटे जा रहे हैं और दूसरी तरफ एक असलियत कि बिजली के बिल बड़े-बड़े आ रहे हैं जबकि बिजली ही नहीं आ रही है। तो ये जो फर्क है प्रचार में और असलियत में, आप अब पांच सालों से देखे आ रहे हैं। अब चुनाव आया तो प्रचार और भारी होने लग गया। मोदी जी कहने लग गए कि वो एक बहुत बड़े तपस्वी हैं और पचास सालों की उनकी तपस्या की उन्होंने, और पांच सालों में तपस्या द्वारा ही आपके लिए कितने बड़े-बड़े काम किए हैं। लेकिन बहनों और भाइयों, तपस्या अहंकार को तोड़ती है तपस्या क्रोध और नफरत का विनाश करती है। इनकी तपस्या ने अहंकार नहीं तोड़ी है, तोड़ा है। आज इस सरकार का अहंकार इतना बढ़ चुका है कि आपके बीच आने का एक ही माध्यम है, वो सिर्फ इस तरह से बड़ी-बड़ी मीटिंगों में आपको भाषण देने आते हैं, लेकिन अपने ही क्षेत्र वाराणसी में, अपने ही संसदीय क्षेत्र में पांच सालों के अंदर उन्हें पांच मिनट का समय नहीं मिला कि वो एक भी गरीब के घर, एक भी किसान के घर जाएं और उनसे ये पूछे कि आपका हालचाल क्या है, आप कैसे जी रहे हैं, कि मेरा इतना बड़ा शासन है, मैं इतना शक्तिशाली हूं, बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं, आपकी समस्याओं को दूर करने के लिए कौन सी तपस्या कर सकता हूं। ये तो आपसे कभी नहीं पूछा इन्होंने, सिर्फ आकर आपको बड़े-बड़े भाषण दिए हैं। तप करने वाले इंसान दर्दमंदों के दर्द पर अपनी सत्ता की इमारत नहीं बनाते। तप करने वाले इंसान आदिवासी बहन भाइयों की तपस्या का मजाक नहीं उड़ा सकते। भूमि अधिकरण का कानून इन्होंने नष्ट किया है। असलियत ये है कि कांग्रेस पार्टी भूमि अधिकरण का कानून लाई और इनके शासनकाल में उस भूमि अधिकरण कानून को तोड़ा गया। सांसद में लाए, जब सांसद में कांग्रेस पार्टी और दूसरे विपक्षी दलों ने इनको रोका, तब उन्होंने अपने प्रदेश के सीएम को फोन किया और हर प्रदेश में जहां भाजपा का शासन है वहां भूमि अधिकरण कानून को तोड़ा। एक समय में ग्राम सभा और किसान की सहमति से ही उनकी जमीन ली जा सकती थी। आज आपकी जमीन जिस पर आपका अधिकार है ली जाती है, सरकार द्वारा ली जाती है, बड़े-बड़े उद्योगपतियों द्वारा ली जाती है और आपका अधिकार उस पर बचा नहीं। यही असलियत है इनकी। प्रचार करते हैं कि जब तक ये जिंदा हैं तब तक आदिवासियों का बाल बांका नहीं होगा, लेकिन बाल बांका इन्होंने खुद खुद किया है। इन्होंने खुद आपके अधिकार लूटे हैं और खुद आपसे अपने अधिकार लिए हैं। अगर इनकी नीयत सही होती तो छत्तीसगढ़ में जिस तरह से कांग्रेस ने जो जमीन इस्तेमाल नहीं हुई उद्योगपतियों द्वारा वो आदिवासियों को लौटाई, उस तरह से यह भी ऐसा करते, लेकिन नीयत सही नहीं है। आपकी जमीन को पीछे से बगैर आपके इजाजत के, बगैर संसद में पास कराए आपकी जमीनों का अधिकार आपसे छीना गया है। वन, वन अधिकार के जो पट्टे हैं उनके बारे में इन्होंने बहुत प्रचार किया, लेकिन असलियत यह है कि 60 प्रतिशत आवेदन उन्होंने खारिज किए हैं। इसके का मतलब है कि 100 में से 60 आवेदन वापस कर देते हैं, रद्द कर देते हैं। तो जब अपने अधिकार आप मांगते हैं तो आपकी कोई सुनवाई नहीं है। इनकी असलियत यही है। जैसे कमलनाथ जी ने कहा, किसानों को पूरी तरह से पांच सालों में नकारा गया है। आज देश के किसान की ये स्थिति है कि हमारे तपस्वी प्रधानमंत्री उनको उपज का दाम नहीं दिलवा पाए, हमारे तपस्वी प्रधानमंत्री उनको बीज और खाद समय पर नहीं दे पाए, हमारे तपस्वी प्रधानमंत्री बारह हजार किसानों की आत्महत्या को देखकर भी मौन रहे। और जब हजारों की तादाद में देश भर से, प्रदेश से, हर प्रदेश से, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब के किसान नंगे पांव पैदल दिल्ली शहर में आए, प्रधानमंत्री के द्वार तक आए। जब उन्होंने प्रधानमंत्री जी से हाथ जोड़कर आग्रह किया कि प्रधानमंत्री जी हमारी पांच मिनट के लिए समस्याएं सुन लीजिए, तो हमारे तपस्वी प्रधानमंत्री मौन रहे, अपने दरवाजे से निकलकर पांच मिनट के लिए उन किसानों से मिल नहीं पाए। उनके पास किसानों के लिए समय नहीं है बहनों और भाइयों, गरीबों के लिए समय नहीं है। उनके पास मात्र समय है कि वे दुनिया भर का भ्रमण करें, अमेरिका जाएं, अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलें, चीन के राष्ट्रपति से मिलें, जापान के राष्ट्रपति से मिलें, यूरोप में जाकर उनके राष्ट्रपतियों से मिलें, तमाम दुनिया में वो भ्रमण करें, लेकिन अपने देश हिंदुस्तान के गरीबों के लिए उनके पास कोई समय नहीं रहा। अगर वो इतना तप करते हैं तो युवाओं के लिए, युवाओं की जो तपस्या है, जो पांच सालों से युवा तड़प रहा है, युवा कह रहा है मेरी बात सुनिए, आपने मुझे दो करोड़ रोजगार आपने कहा था कि आप दिलवाएंगे, आपने पांच साल पहले मुझे ये वचन दिया था कि आप हर साल दो करोड़ रोजगार पैदा करेंगे, और देश का नौजवान भटक रहा है, त्रस्त है, परेशान है, लेकिन हमारे तपस्वी प्रधानमंत्री के पास देश के नौजवान की आवाज भी सुनने का समय नहीं है। आज इनके शासनकाल में, <clears throat> इनके शासनकाल में पांच करोड़ रोजगार घटे हैं।
पाँच करोड़ रोजगार बहनों और भाइयों कम हुए हैं। इन्होंने नोटबंदी की, आप सबसे कहा कि आप देशभक्त हैं, कतार में खड़े हो जाइए, आप खड़े हो गए। आपने अपनी देशभक्ति दिखाई, आपको गुमराह करके कहा कि देश में सारा काला धन वापस आ जाएगा। असलियत क्या है? एक भी रुपया काला धन वापस नहीं आया। आप कतार में खड़े रहे, आपको परेशान किया गया और इतने बड़े तपस्वी प्रधानमंत्री जी ने उस नोटबंदी द्वारा, सिर्फ उस नोटबंदी द्वारा 50 लाख रोजगार खत्म कर डाले। आपको शहरों में रोजगार नहीं मिल रहा था, जब आप गांव वापस आए तो आपको पता चला कि उन्हीं तपस्वी प्रधानमंत्री जी ने मनरेगा को कमजोर कर डाला। जिस मनरेगा में आपको मजदूरी के पैसे मिलते थे, आज नहीं मिल पाते। जिस मनरेगा में मजदूरों द्वारा काम कराया जाता था, आज जेसीबी और ठेकेदारों द्वारा कराया जाता है। तो ना आपको शहर में इन्होंने काम दिया, ना गांव में इन्होंने काम दिया। आप सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी तपस्या होगी।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे हिंदुस्तान की आवाज़ यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।